बॉलीवुड की सुपरस्टार अभिनेत्री और बीजेपी सांसद hema malini हमेशा अपनी मां के बेहद करीब रहीं। hema malini की मां जया चक्रवर्ती अपने अंतिम दिनों तक उनके साथ ही रहीं। जया अपने दामाद धर्मेंद्र पर आंख मूंद कर विश्वास करती थीं। hema malini के जन्म से पहले जब जया प्रेग्नेंट थी, तब उन्हें ना चाहते हुए भी पति से चार महीनों के लिए अलग होना पड़ा था। आइए जानते हैं पूरा मामला। दरअसल पूरा मामला साल 1948 में अगस्त महीने का है। तब hema malini की मां जया प्रेग्नेंट थी। उनका सातवां महीना चल रहा था और गर्भ में hema malini थी। hema malini से पहले उनके दो भाई थे। एक हेमा से चार साल बड़े हैं तो दूसरे दो साल। हेमा के पिता बीसीआर चक्रवर्ती तब दिल्ली में सरकारी नौकरी किया करते थे। hema malini के दोनों भाइयों का जन्म उनकी नानी के घर पर हुआ था। दरअसल वहां जया की देखभाल अच्छे से हो जाती थी, इसीलिए हेमा के पिता उनकी मां को प्रेगनेंसी में मायके भेज दिया करते थे। जब hema malini जया के पेट में थी तब भी ऐसा ही हुआ। भावना सोमैया की किताब hema malini एक अनकही कहानी में hema malini के हवाले से बताया गया है कि उस वक्त उनकी मां बिल्कुल भी दिल्ली से बाहर नहीं जाना चाहती थीं। इसके लिए उन्होंने कई बार कार्यक्रम टाला था। जया चक्रवर्ती को प्रेगनेंसी के इस हाल में पति से दूर जाने में अजीब सा डर लग रहा था, लेकिन हालातों की मजबूरी के कारण उन्हें जाना पड़ रहा था। उनके साथ उनके दोनों बेटे भी थे। एक की उम्र तब चार साल थी और दूसरे की दो साल। जया चक्रवर्ती जब ट्रेन में बैठी तो जैसे ही गाड़ी ने सीटी दी वैसे ही उनके आंसू निकल पड़े। खुद को संभालते हुए उन्होंने पति को अलविदा कहा। पत्नी की हालत ने hema malini के पिता को भी दुखी कर दिया था। आखिरकार जया पति से दूर तमिलनाडु अपने मायके पहुंची और वहीं पर 16 अक्टूबर की रात में उन्होंने hema malini को जन्म दिया।